नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि dsssb के द्वारा 12 मई 2021 यानी आज 7000 से ज़्यादा पदों पर टीजीटी, पीआरटी व अन्य पदों पर बड़ी भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया गया है, जिसके लिए मैंने आपको प्रत्येक पद के लिए कितनी पोस्ट हैं वो मैंने आपको पिछले वीडियो में बता दिया है और स्क्रीनशॉट पर भी आप देख पा रहे हैं। इस वीडियो में हम आपके साथ जानकारी शेयर करने जा रहे हैं कि पद वाइज योग्यता, आयु सीमा क्या रहने वाली है। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले बात कर लेते हैं टीजीटी यानी कि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर। टीजीटी और पीआरटी के लिए यहाँ पर कम से कम 32 के अंदर आयु सीमा आपकी होनी चाहिए सभी अभ्यर्थियों की। हाँ, कुछ कैटेगरी के अभ्यर्थियों की छूट मिलेगी, लेकिन वो केवल दिल्ली के अभ्यर्थियों को, बाहरी राज्य के अभ्यर्थियों को छूट यहाँ पर नहीं मिलेगी। वहीं पर अगर हम बात करें एलडीसी की, तो एलडीसी की आयु 18 से 27 वर्ष के बीच में अभ्यर्थियों की होनी चाहिए। अगर आप पटवारी पोस्ट के लिए आवेदन करेंगे तो 21 से 27 वर्ष, अदर कोई भी पोस्ट के लिए आप आवेदन करते हैं तो 30 वर्ष तक ही आयु यहाँ पर मानी जाएगी। कुल 7236 पदों के लिए इस भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है। मैंने आपको पहले ही बताया था कि टीजीटी के लिए जो यहाँ पर टोटल पद हैं वो छः हज़ार दो सौ अंठावन हैं, जिसके लिए बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए रिलेटेड सब्जेक्ट की। मान लीजिए आप मैथ के लिए आवेदन कर रहे हैं तो मैथ से संबंधित बैचलर डिग्री यहाँ पर और डिग्री होनी चाहिए, बीएड डिग्री आपको यहाँ पर होनी चाहिए, या डिप्लोमा इन ट्रेनिंग एजुकेशन का कोई सर्टिफिकेट होना चाहिए। सीटेट, सीटेट पास यहाँ पर कंपलसरी है सभी अभ्यर्थियों के लिए, यहाँ पर सबको पास होना अनिवार्य है। वहीं पर अगर असिस्टेंट टीचर यानी प्राइमरी टीचर की बात करें तो यहाँ पर पाँच सौ चौवन कुल पद निकाले गए हैं, जिसके लिए आपको टेन प्लस टू के साथ एक डिप्लोमा होता है, डिप्लोमा इन एलिमेंट्री, ये अगर आपके पास है तब भी आप आवेदन करेंगे। या बैचलर डिग्री के पास बाद जैसे ग्रेजुएशन किया है आपने तो आपके पास बीएड है, बीटीसी है और इस समय डीएलएड चल रहा है, डीएलएड है, तो ये सब अगर आपके पास डिप्लोमा है तो आप इसके लिए आवेदन करेंगे। लेकिन सीटेट आपको यहाँ पर प्राइमरी लेवल का पास होना अनिवार्य है। पीआरटी का सीटेट आपको यहाँ पर पास अनिवार्य है, किसी भी राज्य के अभ्यर्थियों आवेदन करेंगे। असिस्टेंट टीचर नर्सरी के लिए यहाँ पर आवेदन करते हैं, चौहत्तर पद है। Ten plus two intermediate exam होना चाहिए, साथ में एनटीटी ट्रेनिंग या बीएड एग्जाम आपको केवल पास होना चाहिए। यहाँ पर सीटेट की रिक्वायरमेंट नहीं है। वहीं पर अगर हम एलडीसी की बात करें तो कुल दो सौ अठहत्तर पद हैं। हाई स्कूल पास अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, लेकिन इंग्लिश में कम से कम 35 वर्ड पर मिनट टाइपिंग आपको आनी चाहिए, होनी चाहिए, या आपकी hindi में टाइपिंग 30 वर्ड प्रति मिनट के हिसाब से होनी चाहिए। वहीं पर अगर काउंसलर की बात करें तो 50 पद है, bachelor degree, master degree in physiology, वहीं पर अप्लाइड फिजियोलॉजी के जो अभ्यर्थी हैं वो भी यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं हेड क्लर्क की, 12 पद हैं, बैचलर डिग्री होना चाहिए, कोई भी स्ट्रीम से आप हो, लेकिन कंप्यूटर यहाँ पर आपको आना चाहिए। वहीं पर पटवारी के लिए कुल 10 पद हैं, बैचलर डिग्री होना चाहिए, कोई भी बैचलर डिग्री हो, बीए बीएससी कुछ भी हो, 10 पद के लिए आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। तो ये पद वाइज योग्यता है और आयु सीमा। उम्मीद है कि आपको चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। तो साथियों, जो भी इच्छुक उम्मीदवार हैं और योग्यता रखते हैं तो आप ज़रूर आवेदन शुरू होते ही आवेदन करिएगा। कैसे आवेदन करना है वो हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे, स्टार्ट होते ही आवेदन। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।